नमस्कार, मेरा नाम मनीषा जैन है और मैं जयपुर के निवासी हूँ। पिछले 20 वर्षों से अध्यापन के कार्य में हूँ और कविताएँ लिखना मेरा एक शौक है जो मैंने अपनी ही अध्यापिका श्रीमती सुधा शुक्ला के निर्देशन में शुरू किया था। यद्यपि वो अंग्रेज़ी की अध्यापिका थी, पर हिंदी में बहुत अच्छा लिखती थी। और मैंने भी एक प्रयास किया पिछले 20-25 वर्षों में मेरी लेखन यात्रा में मुझे खुद को महसूस होता है कि जैसा जैसा अनुभव हमारे जीवन का होता गया वैसा वैसा सुधार मेरे साथ भी हुआ है। मैं आज जन सरोकार मंच पर अपनी कविताएँ प्रस्तुत करना चाहती हूँ। आशा करती हूँ आप सभी को अच्छा लगेगा। मेरी पहली कविता का शीर्षक है मेरा जयपुर। कंक्रीट के इस जंगल में अपनी आत्मा तलाशता जयपुर। कंक्रीट के इस जंगल में अपनी आत्मा तलाशता जयपुर। झूठ फरेब मक्कारी की सड़कों पर, झूठ फरेब मक्कारी की सड़कों पर भविष्य को पुकारता जयपुर। अपनी उनींदी आँखों में बचपन को देखता है, अपनी उनींदी आँखों में बचपन को देखता है, वो बाग, वो गलियाँ, वो इमारतें सहेजता है। अलमस्त खुशबू थी बागों में, अलमस्त खुशबू थी बागों में, रिश्ते थे गलियों में, चाहे कच्चे धागों में। हर ईंट से ज़िम्मेदारी जुड़ी थी, हर ईंट से ज़िम्मेदारी जुड़ी थी, हर वो ईंट जो इमारत में जड़ी थी। ना राम था ना कृष्ण, न राम था न कृष्ण, न रहीम न मौलाना, चाहे आरती या अजान सुनाई देती थी एक स्वर में रोजाना। हर तीज पे त्योहार पे, हर तीज पे त्योहार पे, हर बात और व्यवहार पे लोगों के दिल में प्यार था, लोगों के दिल में प्यार था और शहर का आदर सत्कार था। नक्श जयपुर का चौकोर था, नक्श जयपुर का चौकोर था, इस छोर का चौराहा भी उस ओर था। शुरुआत चाहे कुछ भी हो, शुरुआत चाहे कुछ भी हो, सब वहीं आते थे, वही शब्द थे हवा में जो दिल से कहे जाते थे। अब जैसे जैसे समय परिवर्तित हुआ है, हमारे शहर जयपुर का स्वभाव और चरित्र भी कहीं न कहीं उस परिवर्तन से प्रभावित हुआ है। ये तो अतीत की बात थी, लो जयपुर अब जाग गया है। ये तो अतीत की बात थी, लो जयपुर अब जाग गया है। स्वप्न नींद का था, नींद के साथ भाग गया है। स्वप्न नींद का था, नींद के साथ भाग गया है। नक्श वही चौकोर है, नक्श वही चौकोर है, पर न ओर न छोर है। शहर हमारी चाल क्या संवारता, हमने इसे बिगाड़ दिया है। शहर के निर्माताओं का स्वप्न कहीं गाड़ दिया है। क्या तीज क्या त्योहार, क्या तीज क्या त्योहार, सब बन चुके व्यापार। ना गलियाँ हैं ना बाग है, ना गलियाँ हैं ना बाग है, ना रिश्ते ना खुशबू। हर दिल में नफरत की आग, हर दिमाग में षड्यंत्र की बू। जो ईंट शहर का आधार थी, जो ईंट शहर का आधार थी, अब वो निकाल दी गई है। जिस्म तो क्या बचा होगा, आत्मा तक की सूरत बिगाड़ दी गई है। ना राम के नाम पे, ना मुल्ला की अजान पे, ना राम के नाम पे, ना मुल्ला की अजान पे, ना तीज पे त्योहार पे हाथ जोड़ते हैं। जिस गली से गुजरते हैं दंगों के निशान छोड़ते हैं। साथ खाना क्या चीज है हम भूल गए हैं। मतलब परिवार के साथ बैठ के कुछ खाना हमें ऐसा लगता है कि हमारे लिए एक बहुत अच्छी बात है, पर अब साथ खाना क्या चीज है भूल गए हैं। झोपड़ियों जैसे होटल जो फल फूल रहे हैं। परिवार के साथ शाम बिताना, परिवार के साथ शाम बिताना ऐसा लगने लगा है कि कहीं ना कहीं हमारे लिए शर्म की बात है। परिवार के साथ शाम बिताना शर्म की बात है। जाना है अकेले पिक्चर क्योंकि आज शनिवार की रात है। सौंधी खुशबू से पकवान, सौंधी खुशबू के पकवान पिज्जा के आगे फीके नजर आते हैं। मतलब अब मुझे लगता है कि हमारा वो शहर जयपुर जो एक छोटी काशी के नाम से विख्यात है, कहीं ना कहीं उसका स्वरूप, व्यवहार, चरित्र परिवर्तित होता होता जा रहा है कि कचरा तो सिमटता नहीं, लोग हर जगह थूकते हैं। ये जयपुर की दर्द भरी पुकार है। क्या यही आज की शिक्षा के संस्कार हैं? सुनो अब यह आह्वान सुनो, सुनो अब यह आह्वान सुनो, बचाओ अपने शहर और उसकी आत्मा को। आओ आओ हम ये प्रण करें, क्योंकि हम सब अध्ययन अध्यापन से जुड़े हैं और ना भी जुड़े हों तो अपने आप को बचाना और अपने बच्चों को सिखाना हमारा कर्तव्य है। आओ हम ये प्रण करें, अपनी शिक्षा से कुछ ऐसे संस्कार दें। आओ सब मिलकर अपने जयपुर नगर को संवार दें, जयपुर नगर को संवार दें। धन्यवाद।